Next part of the body of cockroach is its thorax. So जो Thorax है ये बना है तीन सेगमेंट्स से मिल करके। कौन-कौन से हैं वो तीन सेगमेंट्स? कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। सबसे ऊपरी सेगमेंट जिसे नाम दिया गया prothorax, that's the first segment of thorax. इसके ठीक नीचे है मीजोथोरेक्स और सबसे आखिरी में मेटाथोरेक्स, राइट? ये जो तीनों हैं इनके ऊपर अपनी अपनी काइटिनस क्यूटिकल की एक लेयर मिलेगी, यानी इनके अपने अपने टर्गाइट्स ऊपर की तरफ इनके डोर्सल व्यू में दिखाई देंगे। सो जो ये प्रोथोरेक्स है it is covered by pronotum, वहीं mesothorax is covered by mesonotum, वहीं मेटाथोरेक्स पर है मेटानोटम नाम का स्क्लेराइट। Is that clear? और इनको आपस में जोड़ने के लिए यहां पर ये रहा आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन।
Any problem with this? तो Thorax के हैं तीन segments, prothorax, mesothorax and metathorax. So these are the segments of thorax, right? अब और कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं? मीजो और मेटाथोरेक्स के साथ में जुड़े होते हैं एक-एक जोड़ी wings. So here we have a pair of wing जो कि डार्क होता है, लेदरी होता है, यानी चमड़े जैसा होगा। वहीं पर इसके ठीक नीचे रिलेटिवली थोड़ा छोटा और पतला ऐसे मेम्ब्रेन जैसा होगा, इसलिए इसके अंदर वेन्स भी क्लियर दिखाई देंगी। सो वेन्स का जैसा एक पतला सा, अ, एक लाइक इट्स मेम्ब्रेनस विंग, तो दोनों के पास एक एक विंग है मीजो एंड मेटाथोरेक्स के साथ में जुड़े हुए। सो यहाँ पे इस चीज को भी लिख लेते हैं। Two pairs of wings are present. ये जो ऊपर वाला विंग है इसे नाम दिया गया, ये है mesothoracic wing and here we have metathoracic wing. मैं काम करती हूँ दोनों का कंपैरिजन आपको समझा देती हूँ। So let me write it here. Here it is mesothoracic wing और ये है metathoracic wing. What is the difference? जो मीजोथोरेसिक विंग है ये है डार्क एंड लेदरी, ये कवर करता है नीचे वाले विंग्स को, सिर्फ एक कवर की तरह काम करेगा लोअर या हाइंड विंग को, राइट। इसका कोई मदद नहीं होती, ये कभी मदद नहीं करेगा फ्लाइंग में, so it doesn't help in flying, right? इसे एक और नाम दिया जाता है, इट्स कॉल्ड इलाइट्रा और टेगमिना, और सिंपल शब्दों में कह सकते हो आगे वाला पंख यानी फोर विंग। वही बात की जाए मेटाथोरेसिक विंग्स की, सो ये मेम्ब्रेनस है, पतला है, ये हेल्प करता है इन फ्लाइंग, राइट? इसे कहा जा सकता है hind wing. Is that clear? एक और चीज जो Thorax के लिए इंपॉर्टेंट है, ये जो हर एक सेगमेंट है, हर एक सेगमेंट के साथ एक एक जोड़ी पैर जुड़ा हुआ होता है, right? So let's write it here. Each segment has a pair of legs attached, right? और एक बहुत ज़रूरी चीज़, बहुत बहुत ज़रूरी चीज़, Thorax का एक कैरेक्टर जिसके ज़रिए आप मेल और फीमेल को अलग, अ, डिस्टिंग्विश कर पाते हो, वो ये कि ये जो मीजोथोरेसिक विंग है जो कि मेटाथोरेसिक विंग को ढके हुए है, मेल में ये एब्डोमेन से भी लंबा होता है। So in males wings extend beyond abdomen. Is that clear? Well, जल्दी से नोट करोगे, हम पढ़ने वाले हैं about their jointed appendages और legs. So let's study about the legs of cockroach, यानी उसके कौन-कौन से सेगमेंट्स हैं, कितने पार्ट से मिलके बना है, राइट? सो जो लेग्स हैं Cockroach के, each leg is made up of 5 segments.
राइट? कौन कौन से? Let me draw it here. सबसे पहला है सबसे बड़ा सेगमेंट, इसे नाम दिया जाता है coxa. It is the largest segment जिसकी मदद से जो पैर है वो बॉडी के साथ में बेसिकली Thorax के, अ, किसी भी सेगमेंट के साथ में ये जुड़ा हुआ होता है। Next one is a segment जो कि कनेक्टर की तरह काम करेगा बिटवीन कॉक्सा एंड फीमर। इसे नाम दिया गया trochanter, right? And the third segment is called femur. Femur के साथ में जुड़ा हुआ है Cockroach के पैर का सबसे लंबा segment, it is called tibia. ये है लॉन्गेस्ट सेगमेंट। वैसे तो पूरे पैर में ब्रिस्टल्स ऐसे बाल बाल जैसे होंगे, पर टिबिया पे ये सबसे ज़्यादा अमाउंट में मिलते हैं। So it has bristles, basically sensory bristles हैं for touch and taste sensation. And the last one, जो लास्ट सेगमेंट है वो पांच सब सेगमेंट से मिलके बना हुआ है, इसे नाम दिया जाता है टार्सस। तो ये हो गए पांच सेगमेंट्स जिनसे Cockroach का पैर बना है। एक बार टार्सस को डिटेल में पढ़ लेते हैं कि टार्सस के ये सेगमेंट्स हैं कौन-कौन से। सो उसको एक बॉक्स में डाल लेते हैं, right? So let's talk about tarsus. So tarsus is made up of 5 tarsomeres. जो लास्ट टार्सोमियर है उसे एक और स्पेशल नाम दिया गया, इसे कहा जाता है प्री टार्सस।
राइट। और इनके स्पेशल स्ट्रक्चर्स इनके ऊपर प्रेजेंट हैं। तो ये रहे हमारे टार्सोमियर्स और ये रहा आखिरी टार्सोमियर जिसे प्री टार्सस कहा गया। जो ये ऊपर वाले टार्सस हैं, सॉरी प्री, अ, टार्सोमियर्स हैं, इनके ऊपर एक स्पेशल स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो कि जैसे अगर दीवार पे चढ़ना है और सरफेस स्मूथ है तो ये चिपकने वाले पैड्स की तरह काम करेगा और Cockroach आसानी से ऊपर चढ़ पाता है। सो इन्हें नाम दिया गया पल्विलस और एरोलियम। वहीं जो ये प्री टार्सस है इस पर भी ऐसे एडहेसिव पैड्स हैं but they are more in number और इन्हें नाम दिया जाता है प्लांटुले। कलेक्टिवली ये दोनों ही टाइप के स्ट्रक्चर्स हैं adhesive pads to climb up smooth surface. वहीं रफ सरफेस पर चढ़ने के लिए जो ये प्री टार्सस है इस पर पंजे भी प्रेजेंट हैं। So these are the claws, these are present on only pre-tarsus and they help climbing up the rough surface. Is that clear? So that was all about the thorax of cockroach. आगे पढ़ लेते हैं abdomen. Please note it down.